हाई अबरिवन वेलकम बैक होगे आप सभी के अनधर वीडियो में तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फेस्बूक की एक न्यू अपडेट के बारे में जी हाँ फेस्बूक ने एक नई अपडेट निकाल लिए है उसमें उसने क्या किया है जो पिक्जल थे ना उसको उसने रिप्लेस कर दिया है फेस्बूक डैटाबेस के नेम के साथ अब हम लोग क्या करते थे अपने फेस्बूक पिक्जल सेट अप करते थे उसको हम लोग अपने Shopify स्टोर के साथ किनेक्ट कर देते थे ताकि हम अपनी जो भी किस्टमर आ रहा है उसकी जो एक्टिविटी एना उसको ट्रैक कर पाएं आप Facebook ने थोड़ी सी चेंजिंग कर दिया उसने पिक्जल को रिप्लेस कर दिया database के साथ और इसलिए मैं कहता हूँ याद चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको अपडेट जो भी आती रहती है फ्यूचर में आपको उनके बारे में पता होना चाहिए चैनल सब्सक्राइब नहीं करोगे तो याद यह चीज़ें कैसे पता होंगी आप लोगो तो मेक्शूर कर लो चैनल को सब्सक्राइब कर लो नो डिपकेशन बैल लाजमी होन करना है वीडियो का बज़र इंटरस्टिंग होना वाली है विदाउट वेस्टिंग अनी टाइम जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं आपशन स्टार्यों करना है अपना अपनों कर करना है अब अपने अगया ज़स्टिंग में सुट करना है पेशन इस से अचर्टिंग में यह ख़र ऊप्शन खेका तो उसके बाद इधर साइड पे आपको कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे पहले नमबर पे तो आप लोगो ने इधर ये ब्रेंट एंड सेफटी सुट अबिलिटी ये इसको आप लोगो ने अपन करना है और इधर डुमेंज में आके आपकी जो डुमें वो वेरिफाइड हो अगर आप लोगो ने डुमेंज वेरिफकेशन नहीं की हुई तो आप लोग इसको पहले डुमेंज को वेरिफाइड करो बाद में आप लोगो ने डेटा सेट जो है मतलब के जो पिक्जल है उसको फिर बाद में सेट करना है अगर आप लोग को नहीं पता कि डुमेन वेरिफिकेशन किस तरिके से करते हैं तो इदर आई बटन में आप लोग को वीडियो का लिंक आ रहा होगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं वीडियो का लिंक परवाइड कर दूंगा सो मेक शूर करना इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग वीडियो पहले जाकर देख लेना जिसमें मैंने डुमेन वेरिफिकेशन बताया हुआ है और इसको मैं इस से सिंपल से क्लोज कर देता हूँ आप लोग ने डेटा सोर्स यह वाला जो बटन है इसको उपन करना है इधर आप लोग चेक करो तो पिक्जल आपको देखने को मिल जाते हैं अगर मैं पिक्जल पे क्लिक करूं तो यह चेकरो इधर यह बिजिबल ही नही सो इस चीज को आप लोगों ने अब सेट करना है आप लोग ने करने के लिए एड पे क्लिक करोगे सबसे पहले नेम रखोगे डेटा सेट का कोई भी तो इधर मैं रख लेता हूँ गराज ओनलाइन डेटा सेट पिक्जल यह मैंने लिख दिया इसका नेम आप लोग कुछ इस एक्सेश देदें है किस्को आप लोग इस डेटाबेस यह जो डे announce एक्सेश सग्जार रहे हो अप लोग इदर add people पर क्लिक करोगे इधर यह च्याकरो यह आपकी परफाइल शो हो जैं Wars और सारे कि सारे वो परसंख चिए जिनको आप लोग एक्सेश देना चाहते हो इस इस बंदे को अब जितने भी लोग आप लोग लोग एदर एड गरोगे जितने भी परसंज आप लोग एड़ करोगे वो सभी लोग इस डासेट को पिक्जल को एकसेस कर सकेंगे इसके बाद आप लोग नहीं कहाना है इवेंट मैंजर में जयना है और अपने शोबीफाइ सेट करना चाहर है उसको आप लोगों निए इदर से बकी की से इंग करने लेखर में को आप kaydedर आप लोग ने कर लेना के बाद इंस्टाल कोड मेनूली पर कलिक करना है ठीर कीने के बाद आप लोग ने जाना है अपने Shopify store में आने के बाद online store में आ जाएंगे themes वाले section में आ जाना है और आप लोग ने उसके बाद अपने theme में जाके इस code को paste करना है 3 dots पे आप लोग ने इधर click करना है added code पे click करना है and theme dot liquid का इधर एक section मिलेगा उस पे click करके आप लोग ने नीचे scroll down करते आना है इधर आप लोगों को एक head का tag मिलेगा ये चेक करो head का closing tag जो होगा ना ये वाला जिदर head tag close हो रहा है उधर आप लोग ने इसके उपर इधर में 1, 2, 3, 3 spaces दी है और जो पहले वाली space होगी उसको छोड़ देना है second वाली जो space होगी ने इधर आके आप लोग ने उस code को paste कर देना है अब ये चेक करो meta pixel code इधर paste हो गया है उसके बाद simple से आप लोग ने इसको save कर देना है code को assets जो है हमारे save हो चुकी है उसके बाद आप लोगों काम इधर से complete हो गया है दोबारा चलना है इधर इसको हम लोग continue करेंगे continue करने के बाद आप लोग ने turn on automatic advanced matching इसको आप लोग ने simple से on कर लेना है और make sure करना है ये सारे के सारे जो options हैं ये सारे on ही हो उसके बाद इसको continue कर देना है so हमारा काम जो है इधर खत्म हो चुका है अब इसके बाद आप लोग ने simple से क्या करना है back आजाना है इधर से back आने के बाद settings में आना है settings में आने के बाद नीचे आप लोग ने इधर स्क्रोल डाउन करना है और इधर आप लोग एक option मिलेगा automatic website matching का तो आप लोग ने इसको देख लेना है अगर तो यह on है otherwise अगर off है तो इसको आप लोग ने on कर लेना है फिर नीचे आप लोग ने scroll down करना है इधर एक track event automatically without code का एक option मिलेगा इसको भी आप लोग ने on कर लेना है अब यह दोनों आप लोग ने on कर लेना है उसके बाद कुछ भी नहीं करना simple से हमारा काम जो है वो complete हो गया है अब इधर आप लोग ने बागना नहीं है छोड़ी से एक setting ओर रहागी है उसको आप लोग ने कर लेना है अगर तो आप लोग भी वही use कर रहे हो तो इतनी setting enough है अगर आप लोग ने अपना extra से COD firm एड़ किया हुए अपने store में जैसा के release it COD firm आता है जहाता लोग वो यूज करते हैं या whatever आप जो भी application इंस्टाल की रही है अब depend नहीं करता अगर आप लोग ने वो करके रहा हुआ है तो उसमें आप लोग ने एक setting करनी है वो देखते हैं कि क्या है इसके लिए आप लोग ने क्या करना है यह जो हमारी ID है यह वाली जो ID है इसको आप लोग ने simple से copy कर लेना है अब इसके उपर भी क्लिक करोगे तो यह copy हो जाएगा copy करने के बाद आप लोग ने अपने store में आ जाना है वापिस इधर से मैं इस code को exit कर देता हूँ उसके बाद आप लोग ने इधर से apps वाली section में आकर अपनी उस application को open कर लेना है अब मेरे case में मैंने release it code farm ये वाली application करके रखी हुई है इसको मैं open करूँगा अपन होने के बाद आप लोग ने simple से settings and integration वाला ये जो left side पर option मिल रहा है इस पर click करना है click करने के बाद इधर आपको एक pixel का button मिलेकर pixel में आप लोग ने आजाना है उसके बाद आप लोग ने add item पर click करना है और इधर ये check करो facebook pixel की आप लोग ने type make sure करने इधर से facebook pixel ही हो और pixel ID में आगया आप लोग ने उस ID को paste कर देना है अप लोग ने अब इतना सा काम था simple से इसको आप लोग ने save कर लेना है और आपका सारा का सारी settings complete हो गई है अब हम लोग चेक भी कर लेते हैं कि हमारे जो pixels है हमारा जो data set है वो साही से काम भी कर रहा है के नहीं अब हम लोग ने setting कर रहा तो सारी कर ली है अब उसको check करने के लिए हम लोग क्या करेंगे इधर अपनी website को उपन कर लेता हूं अपनी website को यह मेरी website garage online के नाम से और इधर आप लोग ने एक extension डाउनलोड कर लेनी है meta pixel helper के नाम से अब यह जो extension है यह हमें बता देगी कि हमारा जो pixel है हमारा जो data set है वो सही से काम कर भी रहा है या नहीं तो यह चेकरो इसको मैंने open किया है और यह देखो हमारा यह pixel शो करवा भी रहा है अभी तर यह already मैंने दो pixel setup की हूँ है पहले वाला यह और दूसरे वाला जो अभी मैंने आप लोग को करके दिखाया है इसकी ID भी आप लोग देखो इसके last पे आ रहा है 2341 और अगर मैं आप लोगों को अपनी website में लेके चलूँ और इधर मैं आपको दिखा भी देता हूँ यह चेकरो 2341 इसके last पे ID के आ रहा है इसका मतलब है कि हमारा जो यह pixel है यह data set है यह successfully install हो गया है हमारी website में यह थी आज की चोटी सी वीडियो होप करता हूँ कि आप लोगों काफी ज़्यदा प्रसांद आई होगी किसी भी किसम की query हो नीचे comment box खुला हुआ comment करके पूछ सकते हो and next किस topic पर वीडियो होनी चाहिए लाजमी से comment box में comment करके बताना मिलते परी next किसी वीडियो में आज के लिए तना ही अला आपीस